तो हाँ जी स्टूडेंट, आज fundamental of investment कह लो या इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट कह लो, उसका हम एक चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is analysis of risk and return. Risk and return, यहाँ पे दो शब्द है और दोनों कॉन्सेप्ट को हमें सीखना पड़ेगा। एक तो है return, मैंने रिस्क कह दिया पहले, एक return और फिर रिस्क है, तो कोई बात नहीं, पहले हम return सीख लेंगे होता क्या है, फिर सीख लेंगे रिस्क क्या होता है, ठीक है ना। पहले सीख लेंगे हम return क्या होता है, फिर उसके बाद सीख लेंगे रिस्क क्या होता है। तो स्टार्ट करते हैं। आपके किताब में ये चैप्टर नंबर वैसे थ्री पे मिलेगा आपको, ठीक है ना। बच्चे पूछे थे सर नई बुक लेनी है कि पुरानी बुक लेनी है, तो वेरी वेरी सिंपल कि आपको नई मिलता है नई ले लीजिए, पुरानी मिलती है पुरानी ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट और ये फंडामेंटल ऑफ जो इन्वेस्टमेंट है इसमें सिलेबस में चेंजेस नहीं आता कभी भी, क्वेश्चंस वही रहते हैं रिपीटेड, बस आपको नई बुक थोड़ी महँगी मिल जाएगी, कलर पेजेस थोड़े से बदल जाएँगे, पुरानी बुक पेज नंबर आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। तो रिस्क और return इन दोनों का संबंध आपस में रहता है एक दूसरे से। तो चलिए आइए पहले हम समझ लेते हैं सर return एंड रिस्क क्या है। सर वर्ड है return एंड रिस्क, तो हम एक एक करके पहले वर्ड को जस्टिफाई करेंगे। पहले हम बात करते हैं return की। सर return क्या होता है समझिएगा, बिल्कुल बेसिक है ये सब्जेक्ट, ऐसा है ना जो कि हमारे डे टू डे लाइफ में हम यूज भी करते हैं, उसी को हम थोड़ा सा बुक फॉर्म में और थोड़ा सा टेक्निकल लैंग्वेज में आपके सामने रखेंगे, ठीक है। आप मुझे return बताइएगा कैसे, return का मतलब क्या होता है समझिए। आपने बहुत पहले कैलकुलेट किया हुआ है। मान लो मेरे पास, मैंने बैंक में, बैंक में मैं एक एग्जांपल लेता जाऊंगा, आप बताते जाइएगा। बैंक में मैंने एक एफडी करवाया, तो एफडी करवाया तो यहां ब्याज मिलेगा। मैंने दस हजार रुपए एफडी करवाया, जिसमें से मुझे इंटरेस्ट मिला, इंटरेस्ट जो मिला वो मिला सपोज एक हजार रुपए। तो कौन बच्चा बताएगा कि मुझे कितना इंटरेस्ट मिला? सॉरी, कौन बच्चा बताएगा कि मुझे कितना इंटरेस्ट मिला? कितना तो पता है कि हजार है, लेकिन कितने परसेंट मिला? कमेंट में बताइए कितने परसेंट मिला। और थोड़ा सा मॉनिटर भी नीचे है ना, तो कमेंट देखने में दिक्कत होती है, एक दो दिन में ये भी ठीक हो जाएगा, ऐसे ऐसे कर लेते हैं।
बच्चों का जवाब आ गया सर आपको दस परसेंट ब्याज मिला। अभी return वाली बहुत भारी बात कर रहे हो सर, मैंने बोला ब्याज, बच्चों ने बताया सर return मिला, बहुत भारी बात बोल दी आपने। तो सर दस परसेंट मिला बच्चे कह रहे हैं। अब मैंने पूछा बच्चों से बताओ दस परसेंट, बोला वेरी सिंपल, आपने कमाया यानी आपको जो कमाया गया डिवाइडेड बाय आपने कितना लगाया, और इंटू में परसेंटेज में पूछ रहे हैं तो इंटू में हंड्रेड कर दीजिए। यानी जितना पैसा आपने कमाया और किस पे जितना पैसा आपने लगाया था उसको कर लीजिए। तो सिंपल सी बात है, ब्याज आपने कमाया हजार और आपने लगाया था सर दस हजार और इंटू में सौ कर दीजिए तो दो चार जीरो से चार जीरो, दो जीरो इधर उड़ जाएंगे, दो जीरो, तो आपने बता दिया सर दस परसेंट। आपने क्या बता दिया? दस परसेंट। तो जो ये दस परसेंट है ना, आप कहीं एफडी कर रहे हो तो वहां से दस परसेंट आपको ब्याज मिल रहा है। लेकिन अकाउंटिंग वर्ड में इसको हम ब्याज ना बोल के इसको क्या बोलेंगे? Return बोल देंगे। आपने क्या कमाया? Return. चलिए एक और सवाल पूछते हैं, देखते हैं कौन बच्चा बताएगा। आपने एक X Y Z limited company है, यहां पे पैसे इन्वेस्टमेंट किए, अब थोड़ा नाम बदल रहा हूं मैं, इन्वेस्ट किया और इन्वेस्ट किया आपने मान लेते हैं पचास हजार, और यहां से आपको पैसा जो कमाया, जो अर्निंग हुआ, अर्निंग, वो अर्निंग आपका हुआ मान लेते हैं छह हजार। आप बताइए कितने परसेंट आपने अर्निंग किया? अर्निंग, अब थोड़ा सा टिपिकल सवाल पूछा है मैंने, फॉर्मूला बताया, बताइए कितने परसेंट अर्निंग कर लिया, बताइए कितने परसेंट अर्निंग कर लिया। एक बच्चे का बारह परसेंट, सभी बच्चों ने फटाफट से जवाब दिया सर बारह बारह बारह। मुझे तो लग रहा था ये मुश्किल क्वेश्चन है, लेकिन बच्चों ने तो झट से जवाब दे दिया बारह परसेंट। चेक कर ले कि भैया अर्निंग जो है, अर्निंग छह हजार कमाया और पचास हजार पे इंटू में सौ, कैलकुलेट कर लेते हैं, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, दो जीरो दो जीरो कैंसिल, और बिल्कुल सही जवाब बारह आया है। हाँ, तो बारह परसेंट हमारी क्या हो गई अर्निंग। यानी हम अर्निंग कहाँ कहाँ से कमा सकते हैं। तो अर्निंग कमाने की बात करें यानी पैसे जो कमाया जाएगा, या तो किसी कंपनी में आप पैसे लगाओगे तब, या कहीं पे आप इन्वेस्ट कर दोगे। चलो अब एक और बात पूछते हैं। मैंने एक कंपनी में दस, मैंने एक कंपनी है जिसके डिबेंचर खरीदे, डिबेंचर खरीदे कितने के? पांच लाख के, और वहां से मुझे इंटरेस्ट मिला मान लो पंद्रह हजार। अब बताओ मेरा इंटरेस्ट रेट क्या है, इंटरेस्ट रेट क्या है, इंटरेस्ट रेट क्या है बताओ, इंटरेस्ट रेट क्या है?
तीन परसेंट आया बच्चों का जवाब। चेक करते हैं सर, पंद्रह हजार रुपए जितना पैसा हमने कमाया है और डिवाइडेड बाय पांच लाख रुपए और इंटू में हंड्रेड, तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो, और ये यानी सर थ्री परसेंट सही जवाब। यानी ये बात तो कंफर्म हो गया कि आपको अगर हम बता दिया जाए कि आपने कितने पैसे लगाए हैं और आपको ये पता चल जाए कि आपको उससे कितनी कमाई हुई, तो एक सर्टेन परसेंटेज निकाल लेंगे। जो आप सर्टेन परसेंटेज निकाल लेते हैं, परसेंटेज फॉर्म में अगर आप अपनी इनकम को डिफाइन कर पा रहे हैं, तो इस परसेंटेज फॉर्म में इनकम को इस चैप्टर, इस सब्जेक्ट के अंदर हम क्या नाम दे देते हैं, दैट इज अ return. आज पूरी class में हम return की बात करेंगे और शायद अगली class में भी return ही चलेगा अभी। उसके बाद रिस्क कैसे एनालिसिस किया जाएगा वो देखेंगे, ठीक है। तो return बोला जाएगा। तो सर return किस किस फॉर्मेट में हो सकता है और कहां कहां return कमाया जा सकता है, तो हम बात कर रहे हैं सिर्फ सर किसकी, return की। तो बेसिकली हमारे सिलेबस के अंदर दो टाइप पे return है। या तो आप return कहोगे इक्विटी के ऊपर, या फिर आप return कहोगे डिबेंचर के ऊपर। या तो आप return कहोगे इक्विटी के ऊपर या तो return कहोगे डिबेंचर के ऊपर। डिबेंचर का ही एक सेकेंडरी नाम है, डिबेंचर का ही सेकेंडरी नाम दैट इज इसको कह दिया जाता है बॉन्ड। कोई बोलता है sir what is the difference between the debenture और बॉन्ड? नथिंग। जो सरकारी गवर्नमेंट है वो जब किसी से पैसा उधार लेती है तो एक बॉन्ड वर्ड का यूज करती है, जैसे गोल्ड बॉन्ड हो गया या कोई भी पैसे कर्जा लेती है, क्योंकि गवर्नमेंट भी क्या करती है पब्लिक से, क्योंकि अगर पैसे की कमी पड़ेगी तो गवर्नमेंट क्या करेगी, बाहर से पैसा कर्जा लेगी, बाहर से पैसा लेगी तो गवर्नमेंट को टेंशन होती है। तो गवर्नमेंट सोचती है यार बाहर से पैसा लेके क्या फायदा, इंडिया में इतने लोगों के पास पैसा है, तो वो क्या करती है कि टाइम टाइम पे बॉन्ड लेके आती है और लालच देने के लिए एक तो अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट तो देती ही देती है, साथ के साथ इनकम टैक्स में छूट भी दे देती है। तो लोग वहां क्या करते हैं, गवर्नमेंट के बॉन्ड खरीद लेते हैं और उसमें लेकिन लॉक इन पीरियड होता है, तीन चार साल बाद ही आप उस पैसे को निकाल सकते हो। ऐसा लॉक इन पीरियड का मतलब उसके अंदर एक ना टाइम फ्रेम बांध दिया जाता है। तो अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड, मतलब सिंपल सी छोटी मोटी कंपनी कह लो, तो वो तो अपने कर्जा लेने के तरीके को डिबेंचर बोलती है। और ये मान लो सरकारी कंपनी, ये कौन सी कंपनी होगी सर? सरकारी कंपनी यानी गवर्नमेंट कंपनी जो होगी, अगर वो कर्जा लेगी तो वो बॉन्ड के फॉर्मेट में आपको देगी, ठीक है। इक्विटी शेयर तो आपको सर बहुत अच्छे से पता है सर, इक्विटी शेयर क्या होता है, कंपनी का एक शेयर्स होता है जिसके अंदर कंपनी इशू वगैरह करती है। <clears throat> अब मैं एक सिंपल सी बात बताता हूं, मैं एक चार्ट दिखाता हूं आपको, देखो एक शेयर दिखाता हूं क्योंकि थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिकल करेंगे तो पता रहेगा। एम आर एफ शेयर, अगली बार से ये रख ही लिया करेंगे, है ना। ये देखिए, <clears throat> होपफुली आपको विजुअल होगा। इस शेयर्स का प्राइस देखिए सर, प्राइस देखिए, मजा आ जाएगा। इस शेयर का प्राइस देखिए, एक शेयर है आपका एक लाख बयालीस हजार एक सौ अट्ठावन रुपए का। ये एक शेयर का प्राइस है, एक शेयर का प्राइस है, ये एक शेयर का प्राइस है, ठीक है। अब मैं अपनी बात बताता हूं, 2008 के अंदर, 8 तो नहीं खैर 9 या 10 के अंदर अप्रॉक्स, इसी शेयर्स को, जो यहाँ शेयर्स का प्राइस आपको दिख रहा है, इसी शेयर्स को मैंने 6000 रुपए में खरीदा था। कितने का खरीदा था? 6000 रुपए का। और 6000 रुपए खरीदने के बाद फिर मार्केट और नीचे आ गई, शेयर मार्केट में कुछ दिक्कत आई, तो ये शेयर्स मैंने 5000 रुपए यानी नुकसान में, ज्यादा शेयर नहीं खरीदा उस टाइम पे, कहाँ पैसे वैसे होते, तो 3 ही शेयर खरीदे थे, वो बेच दिए। अगर मैं आज वो शेयर रखता तो मेरे छः अठारह हजार, आप 1.5 लाख का शेयर था, अभी 1.5 लाख भी गया था, तो कितने हो जाते, 1.5 लाख को मल्टीप्लाई करते 4.5 लाख हो जाते मेरे पास। यानी सर अगर मैं बात करूं, आप ध्यान से देखिए, अगर मैं बात करूं पिछले 5 दिन की बात करता हूं, तो 5 दिन में अगर मैं यहां पे फिगर आउट करता हूं तो आप यहां पे अगर दिख पा रहा हो तो देखिए 24 तारीख को इसका शेयर का प्राइस था 1,37,111 और यही अगर मैं यहां चेक करता हूं तो यहां पे डेट अलग होगा, आजा भाई डेट, ये डेट देखिए 29 जनवरी को इसका प्राइस था 1,43,000। यानी अगर मैं यहां चेक करता हूं तो इसका डेट क्या है सर, 24 जनवरी को 1,37,000, और वही मैंने यहां चेक करा 29 जनवरी को 1,43,000 रुपए। यानी इस बात से तो प्रूफ हो जाता है कि शेयर्स के प्राइस भी ऊपर नीचे होते हैं, और वो ऊपर नीचे क्यों होते हैं, बेसिकली बायर और शेयर की वजह से, सेलर की वजह से, बायर सेलर जितना भी होगा। अब इस शेयर्स का पूरे जीवन काल में यहाँ पे होता है 52 वीक, यानी पूरे जीवन में ये 1,50,000 गया था, और अभी तक जो लो एक साल के अंदर 81,000 का कुछ दिनों एक साल पहले तक ये हुआ करता था। इस शेयर को जो स्टार्टिंग में खरीदा गया ना, स्टार्टिंग में मैं बात करूं इस शेयर को खरीदने का, तो स्टार्टिंग में इस शेयर का प्राइस जो था वो 10 रुपए था, जो दैट इज फेस वैल्यू। मैं अभी दिखा देता हूं आपको, आ, कहाँ दिखाएं आपको, कहाँ दिखाएं, थोड़ा बहुत, और ये सारी चीजें आपके काम की चीजें हैं जो कि देखना पड़ेगा। यहाँ देख लीजिए, आपने देखा होगा कई बार रील या शॉर्ट को करते करते ऐसे आ जाता है, स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना चाहते हैं तो हम बताएंगे, उनको कुछ नहीं पता ज्यादा चीजें, बस वो आपको गुमराह कर देते हैं। एक्चुअल देखिए वो ये दिखाएंगे ये पैटर्न है वो पैटर्न है, ऐसा कुछ भी नहीं है भैया। मैं लास्ट में बताऊंगा कि एक्चुअल क्या मायने रखता है ये शेयर मार्केट, क्योंकि मैं तो काफी टाइम से हूं और मैंने कई सालों से तो छोड़ दिया। अब देखो यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसका फेस वैल्यू मैं दिखाना चाह रहा था आपको, फेस वैल्यू कहाँ है भैया इसका फेस वैल्यू, चलिए दूसरे पे दिखाते हैं आपको। फेस वैल्यू लिखते हैं, एक शेयर था कितने का, एमआरएफ आईपीओ लिखते हैं, आईपीओ प्राइस, आईपीओ प्राइस कितने का था, आया भाई कहीं आईपीओ प्राइस, 26 साल पैसे, ये देखिए ये शेयर 11 रुपए का था 26 साल पहले, और फिर धीरे धीरे ये कितने का हो गया, पूरे 1.5 लाख रुपए का हो गया। सर ऐसा क्यों हुआ, मैं बताता हूं ऐसा क्यों हुआ, आप समझिएगा, बातों को पूरे तरीके से समझना है। हुआ ऐसे था इस शेयर्स के साथ कि ये शेयर जो था ना बहुत कम नंबर शेयर है। बेसिकली एमआरएफ वही कंपनी है, बहुत सारे शेयर्स के एग्जांपल हो सकते थे, मैंने एक सिंपल सा एग्जांपल एमआरएफ का लिया। एमआरएफ वही कंपनी है जो कि टायर बनाती है, आपने देखे होंगे कार के टायर, स्कूटी के टायर, बाइक के टायर, हवाई जहाज के टायर, तो ये टायर बनाने वाली कंपनी है एक तरीके से। तो एमआरएफ ने क्या किया था कि अपने शेयर 11 रुपए में दिए स्टार्टिंग में, कितने साल पहले देखो, बहुत सालों पहले, जबकि 11 रुपए की वैल्यू भी बहुत ज्यादा थी, 11 रुपए की भी वैल्यू बहुत ज्यादा थी। कंपनी ने 11 रुपए का दिया। और लेट्स सपोज एक एग्जांपल हम देखते हैं कि कंपनी के पास जो नंबर ऑफ शेयर्स कंपनी ने इशू किए थे, सपोज करो 1 लाख शेयर इशू किए थे, मैं मान रहा हूं 11 रुपए का। कंपनी का फर्स्ट ईयर में जो प्रॉफिट हुआ, दैट इज प्रॉफिट हो गया कंपनी का मान लो 10 लाख रुपए। पहले साल ही कंपनी ने प्रॉफिट कमाया 10 लाख। अब कंपनी का ये क्या है पहले साल में सर, ये कंपनी का प्रॉफिट है। प्रॉफिट कितना है साहब, 10 लाख। अगर कंपनी में 10 लाख रुपए का प्रॉफिट है और नंबर ऑफ शेयर कितने हिस्सेदार है कंपनी के, कितने हिस्सेदार है, कितने लोग ऐसे हैं जो इस कंपनी के मालिक हैं, तो उसको डिवाइड कर देंगे, दैट इज आपका 10 लाख। और 10 लाख को अगर मैं डिवाइड कर दूं 1 लाख मेंबर के बीच में, तो आपको अच्छे से पता है आपके हर शेयर के बीच में आएगा 10 रुपए, दैट इज कॉल्ड डिविडेंड। इसको क्या बोलेंगे, डिविडेंड। डिविडेंड यानी आपने पहले साल जब पैसा लगाया इसके अंदर, तो आपने यहाँ पे एक डिविडेंड 10 रुपए का लिया, यानी आपने, ये आप हो।
ये आप हो, आपने एक एमआरएफ कंपनी के अंदर पैसा लगाया और पैसा लगाया कितने, ग्यारह रुपए। तो ग्यारह रुपए एक साल बाद आपको दस रुपए तो आपको मिल गया डिविडेंड, दस रुपए डिविडेंड, और आपके ग्यारह रुपए कंपनी के अंदर बने हुए ही हैं। अब ये हलचल मच गई कि यार कंपनी बड़ी बढ़िया है, आपके ग्यारह रुपए तो अभी सेफ है पूरे और आपको दस रुपए कंपनी ने दे भी दिए डिविडेंड। तो अब कंपनी के पास तो नंबर ऑफ शेयर्स यही है। जब लोगों को पता चला तो लोगों ने बोला ये शेयर हम भी खरीदेंगे, हम भी खरीदेंगे, हम भी खरीदेंगे। तो इस तरीके से शेयर्स का क्या हो गया, डिमांड अप हो गया। अब एक ही चीज को खरीदने वाले मैं भी लूंगा, मैं भी लूंगा, मेरे को भी चाहिए। तो अब मेरे पास जब मांगने आएगा सारे बच्चे बोलेंगे सर मुझे भी चाहिए foi की class, मुझे भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। मैंने बोला class तो अब एक ही सीट बची है। मैं बोलूंगा मैं तो अब ये class पांच हजार में बेचूंगा। एक बच्चे ने बोला कि मैं पांच हजार में खरीद लूंगा सर मुझे दे दो। दूसरा बोल रहा है मैं दस में खरीद लूंगा। मैंने बोला चल ठीक है तू दस हजार दे, मैं तेरे को foi की class देता हूँ। तीसरा बोल रहा है सर रुको पच्चीस हजार रुपए मैं दे रहा हूँ, मेरे को दे दो ये class. तो जैसे जैसे डिमांड, अब कोई खरीद ही नहीं रहा तो मैं बोलूंगा यार दो सौ में ले ले, पांच सौ में तो खरीद ही ले यार, कुछ पैसे आ जाए। तो जैसे डिमांड इंक्रीज होगा तो बट ऑब्वियस है शेयर का प्राइस भी इंक्रीज होगा। तो पब्लिक मांगने लग गई। अचानक से इस शेयर का प्राइस जो है ना वो डबल हो गया, लगभग बीस रुपए हो गया सेकेंड ईयर में। सेकेंड ईयर में अचानक से शेयर का प्राइस मान लेते हैं कि कितना हो गया, बीस रुपए। और अगले साल कंपनी ने पूरे पंद्रह लाख रुपए का प्रॉफिट कोट किया और अब बटेगा कितने सर, एक लाख में। और अगले साल कंपनी ने डिविडेंड कितना दिया और कैसे हुआ ये बीस रुपए, एक पब्लिक ने बोला मुझे दो मुझे दो, तो इसी एक लाख में से एक व्यक्ति ने इस शेयर्स को बेच दिया बीस रुपए में। तो जब एक प्रॉपर्टी कोई भी हो आसपास का, आपके साथ वाला मकान अगर पचास लाख का बिक गया तो आप बीस लाख में थोड़ी ना बेच दोगे, तो आप तो बोलोगे कि भाई साथ वाले ने पचास का बेचा तो मेरा भी पचास लाख का ही मकान है। सेम एक व्यक्ति ने बीस रुपए का बेचा तो सभी जितने भी बच गए इसके अंदर से सभी बोल रहे हैं मेरे शेयर का प्राइस बीस रुपए, बीस से तो नीचे बेचूंगा ही नहीं। ये सब परेशान हो गए कि भाई बीस रुपए कैसे हो गया, भाई रेट फिक्स हो गया अब इस तरीके से, और डिविडेंड तो इसको मिल ही रहा है, पंद्रह रुपए मिल गया। थर्ड ईयर के अंदर इस शेयर्स के अंदर क्या हुआ, फिर लोग मांगने लगे मेरे को दो मेरे को दो, तो एक किसी और बेवकूफ ने यहाँ पे शेयर बेच दिया, वो बेच दिया पचास रुपए में। तो भैया ग्यारह रुपए वाला शेयर पचास रुपए का हो गया और डिविडेंड तो हर साल मिल ही रहा है। मान लेते हैं कि अगले साल कंपनी ने बीस लाख रुपए दिए प्रॉफिट और एक लाख में बचा, तो बीस रुपए का हर बार डिविडेंड बढ़ गया। ऐसे ही तीसरे साल में आए तो तीसरे साल में लोगों ने बीच में बोला मैं खरीदूंगा मैं खरीदूंगा, एक पर्सन ने फिर बेच दिए इसमें से शेयर, मतलब नंबर ऑफ पर्सन वही रहेंगे, बस वो रोटेट हो रहा था। तो उस तरीके से हमारे शेयर्स का प्राइस क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है, और ये हर सेकेंडों में बढ़ता है, क्योंकि किसी दिन class जब दिन में रखेंगे मार्केट आवर के टाइम पे तो मैं पूरा दिखाऊंगा शेयर्स के प्राइस कैसे फ्लक्चुएट होते हैं, तो हर टाइम पे बढ़ता है। यानी जब आप शेयर्स को खरीदते हो तो आपके कितने फायदे, दो फायदे, दो फायदे हैं। मैंने एक शेयर खरीद लिया मान लो, तो एक तो फायदा है कि ग्यारह वाला सामान अब कितना हो चुका है, पचास। पहला फायदा शेयर्स के प्राइस में एप्रिसिएशन। दूसरा मुझे फायदा क्या मिल रहा है यहाँ पे? डिविडेंड। तो हमेशा याद रखना, जब कभी भी आप ऐसे शेयर्स में पैसे लगाओगे तो कितने फायदे मिलेंगे आपको? दो। एक मिलेगा आपका प्राइस में एप्रिसिएशन, जो कि आपका प्राइस बढ़ गया, और दूसरा क्या मिलेगा? डिविडेंड। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, डिविडेंड कई बार नहीं भी मिलता तो जीरो हो जाता है, लेकिन कई बार प्राइस इस वजह से नीचे भी चला जाता है। तो दोनों चीजें रहती है, इसलिए पहले return पढ़ लेते हैं, फिर इसमें रिस्क क्या है फिर बाद में पढ़ेंगे हम। तो अगर हम इसकी बात करें तो हम बात करते हैं शेयर्स, तो कौन बच्चा बताएगा बताओ शेयर्स में कौन-कौन से हमें बेनिफिट मिलेंगे? तो शेयर्स में बेनिफिट मिलेगा, एक तो हमें क्या मिलेगा? डिविडेंड। एक क्या बेनिफिट मिलेगा? डिविडेंड। दूसरा क्या बेनिफिट मिलेगा कौन बताएगा? दूसरा बेनिफिट क्या मिलेगा? हमारा प्राइस इंक्रीज। और ये दोनों हो सकता है, मैं तो इंक्रीज लिख रहा हूं लेकिन डिक्रीज भी हो जाता है, ज्यादातर डिक्रीज हो जाता है, मर जाते हैं लोग इस चक्कर में। तो दो बेनिफिट मिल गया, हमें return निकालना पड़ेगा तो हम इन दोनों को जोड़ के फिर निकालेंगे ना return, कि हमें कितना return मिल पाया है। तो अगर देखा जाए तो एक क्या return होगा, डिविडेंड हमें मिलेगा इनकम के तौर पे और एक प्राइस इंक्रीज। सेम अगर मैं बॉन्ड की बात करूं तो बॉन्ड में भी दो बेनिफिट होंगे। सर कौन कौन से दो, दो बेनिफिट होंगे? एक तो फिक्स हमें मिलने वाला है, क्या मिलने वाला है कौन बच्चा बताएगा? बॉन्ड। बॉन्ड है डिबेंचर, डिबेंचर भी शेयर मार्केट में जाते हैं, और बॉन्ड इसके ऊपर एक रेट होता है, दैट इज रेट होता है हमारा फिक्स, जिसको बोलते हैं हम इंटरेस्ट। तो यहाँ पे दो बेनिफिट मिल जाता है, एक तो इंटरेस्ट हमें मिल जाता है और दूसरा क्या मिलेगा बताओ? एक फिर से प्राइस, एक और क्या मिलेगा? प्राइस में एप्रिसिएशन, प्राइस एप्रिसिएशन या प्राइस में इंक्रीमेंटल। तो पहले आप मुझे सभी बच्चे ये बता दीजिए, क्या ये फंडा क्लियर हुआ कि हम जब शेयर्स खरीदते हैं तो वहां एक साइड बेनिफिट नहीं होता, वहां डबल बेनिफिट होता है। डिबेंचर खरीदते हैं तो डबल बेनिफिट होता है। शेयर्स में क्या होगा, एक डिविडेंड के फॉर्मेट में और एक जो शेयर्स का प्राइस इंक्रीज होगा, और जो दूसरा हमारा डिबेंचर में एक फिर से प्राइस इंक्रीमेंट और एक आपका दूसरा हो जाएगा इंटरेस्ट के format. Sir tax deduction expense bond, TDS की बात कर रहे हैं, यहाँ पे टीडीएस वगैरह का पंगा नहीं है, ये मान के चल रहे हैं अभी हम, ठीक है ना, टैक्स का कोई लेना देना ऐसा नहीं है, ये मान के चल रहे हैं, क्लियर है। अब मैं बात करूं ना तो जब प्राइस इंक्रीज होता है ना, तो आप अगर 10 का शेयर लेके आप 11 का शेयर लेके 50 का शेयर पड़ जाते हो ना, तो उसमें गवर्नमेंट बोलती है कि हम, गवर्नमेंट आपके पीछे पड़ जाती है, आपने फायदा कमाया पैसा दीजिए। गवर्नमेंट का तो मतलब टैक्स डिपार्टमेंट का तो काम ही है कि आप जहां प्रॉफिट कमाएंगे गवर्नमेंट बोले को लाओ हमारा हिस्सा, हमारा हिस्सा मतलब हमारा टैक्स का पैसा। तो जब कभी भी प्राइस इंक्रीज होता है तो वहां पे गवर्नमेंट लगा देती है कैपिटल गेन, वहाँ पे क्या हो जाता है? कैपिटल गेन। और जब डिविडेंड होता है, ये तो डिविडेंड इनकम ही है। सेम यहाँ प्राइस इंक्रीज होगा तो क्या हो जाएगा हमारा सर? कैपिटल गेन। ये छोटे छोटे टर्म्स यूज होंगे जो कि एक बार आपको समझ में आ जाए तो चैप्टर तो एकदम फ्लो में जल्दी से खत्म हो जाएगा। कैपिटल गेन, शेयर्स के प्राइस में इंक्रीमेंट होगा कैपिटल गेन, बॉन्ड या डिबेंचर के प्राइस में इंक्रीमेंट होगा कैपिटल गेन, और जो उससे इनकम आएगा वो तो रिटर्न रहेगा। ठीक है, हम्म, दो बातें और समझानी है। चलिए मान लेते हैं एक एक्स वाई जेड लिमिटेड का इक्विटी शेयर कैपिटल जिसका फेस वैल्यू सौ रुपए मान लेते हैं, ठीक है, और यहाँ से आपको डिविडेंड मिला और वो मिला आपको पाँच रुपए। तो आप बताइए कितने परसेंट आपको यहाँ से इनकम मिला, कितने परसेंट इनकम मिला ये बताइए। उस शेयर्स का फेस वैल्यू सौ रुपए था, कितने परसेंट रिटर्न मिला बताइए फटाफट कमेंट में। Sir I mean to say the tax में बेनिफिट मिल जाता है डिबेंचर, बिल्कुल मिलता है, वो तो मिलेगा ही, इंटरेस्ट का बेनिफिट कंपनी को मिलेगा, लेकिन एज अ बीइंग इन्वेस्टर हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा, हमारे लिए तो वही इनकम माना जाएगा इन्वेस्टर। हम सारे का सारा चैप्टर ये कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल नहीं करेंगे, सारा का सारा इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ने वाले हैं। अनमोल का, खुशी का, सभी बच्चों का लगभग लगभग फटाफट फटाफट जवाब आ गया। सर आपका जो डिविडेंड का इंटरेस्ट है ना, यानी डिविडेंड परसेंटेज की बात करें तो दैट इज अ पांच परसेंट, बिल्कुल सही जवाब। अगला point, <clears throat> same question X Y Z, face value इसका दस रुपए है, लेकिन आपने इस शेयर्स को दस में नहीं खरीदा, आपने इस शेयर्स को मार्केट प्राइस पे खरीदा, और मार्केट प्राइस पे इस शेयर्स को आपने खरीदा मान लेते हैं बीस रुपए पे, और आपको उसके ऊपर इनकम हुआ, जो इनकम कह लो डिविडेंड कह लो, डिविडेंड हुआ, जो आपको उस पर डिविडेंड मिला वो मिला मान लेते हैं चार रुपए। अब बताइए आपको कितने परसेंटेज, उस शेयर्स का प्राइस था हमारा कितना, बीस रुपए, मतलब दस रुपए फेस वैल्यू, और प्राइस कितना था मार्केट में बीस। हमने जब शेयर खरीदा तो हमने अपने पॉकेट से खर्चे कितने, बीस रुपए, और डिविडेंड उस पर मिला चार रुपए। तो आप बताइए कितने परसेंट आपने कमाई करी है, मैं आपसे सिंपल पूछना चाहता हूँ। आयुष का जवाब आया सर बीस परसेंट, बिल्कुल सही। यानी सर आपने जवाब निकाला चार डिवाइडेड बाय बीस इंटू में हंड्रेड, that is a twenty percent. तो अब यहाँ दोनों जगह पे देखोगे परसेंटेज निकालने का तरीका है, कंपनी ट्वेंटी परसेंट नहीं बोलेगी, कंपनी बोलेगी इस बार हमने डिविडेंड जो डिक्लेयर किया है वो हमेशा फेस वैल्यू पे बोलेगी कि इतना परसेंट, और फेस वैल्यू पे निकाले तो वो बनेगा हमारा कितने परसेंट सर, चालीस परसेंट। अगर हम मार्केट प्राइस पे डिविडेंड निकाले तो इसको हम नॉर्मल डिविडेंड ना बोल के डिविडेंड परसेंटेज बोल के इसको बोलेंगे डिविडेंड यील्ड।
डिविडेंड क्या बोलेंगे? यील्ड। नया वर्ड आ गया यील्ड। यील्ड का मतलब है जो मार्केट पे आपने पैसे फंसाए उसके ऊपर अपना आपने एक return निकाला, that is a dividend yield. और वो मतलब जैसे कि जो कंपनी का एक फेस वैल्यू था, एट पार वैल्यू था, उसके ऊपर उसने सारा काम किया, that is अ, उसको क्या बोला जाएगा हमारा, उसको बोला जाएगा हमारा डिविडेंड का परसेंटेज, यानी कितने परसेंट आपको डिविडेंड मिला। तो पहले दोनों बात में समझिए, मैंने बोला कि मेरे को चार परसेंट डिविडेंड मिला है तो इसका मतलब फेस वैल्यू पे मिला होगा। मैंने बोला मेरा डिविडेंड यील्ड है चार परसेंट, तो इसका मतलब मार्केट प्राइस पे मैंने कैलकुलेट किया है। क्या ये बात आपको समझ में आई? यानी जब कभी भी हम मार्केट प्राइस के ऊपर कैलकुलेट करेंगे, जब कभी भी हम मार्केट प्राइस को, मार्केट प्राइस को हम पता क्या बोलते हैं, पी जीरो। मार्केट प्राइस को हम बोलते हैं पी जीरो के नाम से। जब मार्केट प्राइस पे होगा तो वहां पे यील्ड निकलेगा, और जब हमारा फेस वैल्यू पे निकलेगा तो वहां पे हमेशा क्या निकलेगा, एक परसेंटेज दे देंगे उसका नाम। यानी यहां पे इस चैप्टर के अंदर जब हमें पैसे को निकालना होगा तो यील्ड भी निकालने को बोला जा सकता है, परसेंटेज भी निकालने को बोला जा सकता है। अभी तक हमने ये चीजें पढ़ा, फटाफट से देखते हैं सर return का फॉर्मूला क्या है। return का बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है। return का मतलब होता है हमारा कि आपने कितना पैसा डिविडेंड कमाया, या मैं सिंपल सी बात करूं इनकम प्लस कर दीजिए आपको कितना एप्रिसिएशन मिला, यानी सर पी वन माइनस में पी जीरो और डिवाइडेड कर दीजिए आप पी जीरो इंटू हंड्रेड। सब चीजों को समझ लेते हैं। इनकम का मतलब क्या है, मैंने बताया ना दो इनकम होते हैं आपके, तो इनकम का मतलब क्या है, इनकम का मतलब that is आपका डिविडेंड हो सकता है या फिर आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है। और सर पी वन क्या है, पी वन है आपका एक्सपेक्टेड प्राइस, मतलब आज की प्राइस। पी वन मतलब आज की प्राइस, मतलब जिस दिन बेचोगे, अरे जिसको क्या लिख दिया, जिस दिन आप बेचोगे, जिस दिन सोल्ड करोगे, ऐसे याद रहेगा। यानी P1 का मतलब जिस दिन हमने अपने शेयर्स को बेच दिया उस दिन का प्राइस। सर P0 क्या है, मार्केट प्राइस ये भी है, लेकिन जिस दिन खरीदा है, जिस दिन खरीदा है, the day which was acquire the share, हम कहेंगे जिस दिन हमने खरीदा है उसे क्या बोलेंगे हम, मार्केट प्राइस।
यहां पे छोटी छोटी बातें हमें समझ में आई सर। इनकम या तो डिविडेंड हो सकता है या तो इंटरेस्ट हो सकता है। शेयर्स के केस में डिविडेंड होगा और अगर डिबेंचर और बॉन्ड के केस में इंटरेस्ट होगा। पी जीरो, जिस पी जीरो का मतलब जिस दिन हमने शेयर्स को खरीदा है, पी वन जिस दिन हमने शेयर्स को बेचा है। ये फॉर्मूला लगा के return, ये जो return निकलेगा ये हमेशा याद रखिएगा ये पर एनम return नहीं होता, ये हमेशा होता है, मैंने ये तो मल्टीप्लाई समझ लोगे आप, ये हमेशा होता है टोटल return. ये पर एनम return कभी भी नहीं होगा, हमेशा याद रखिएगा। ये कौन सा return होगा सर? ये होगा हमेशा टोटल return. कौन सा return होगा? Total return. एक एग्जांपल से समझिए, मान लो मैंने पी जीरो बताया, एक शेयर्स खरीदा मैंने सौ रुपए का, और मैंने पी वन बताया और पी वन बताया एक सौ बीस रुपए का, और मैंने डिविडेंड बताया आपको, डिविडेंड बताया मैंने दस रुपए का, और जो मैंने ये खरीदा था ये दो हज़ार दस के अंदर खरीदा, और वो ये जो बेचा ये दो हज़ार पंद्रह के अंदर बेचा। तो यानी मैंने एक दो हज़ार दस के अंदर शेयर सौ रुपए का खरीद के और दो हज़ार पंद्रह ठीक पांच साल के बाद बेच दिया कितने का, एक सौ बीस रुपए का। तो मुझे यहां पे बताइए आपने कितना कैपिटल गेन किया है, मुझे बताइए यहां शेयर्स के प्राइस में कितना इंक्रीमेंट हुआ है, फटाफट से कमेंट में बताइए आप। डिविडेंड कैलकुलेट कंपनी वाले फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग बोलते हैं, बट हम तो कंपनी के हिसाब से नहीं सोचेंगे, इन्वेस्टर के हिसाब से सोचेंगे। जल्दी जल्दी जवाब दीजिए, क्योंकि मैं चीजों को रटवाना नहीं चाहता, मैं चाहता हूं आपको कि बातों बातों में समझा दिया जाए तो मेरे लिए ज्यादा बेनिफिट रहे। तो विपिन ने बोला सर बीस रुपए, किसी ने तीस भी बोला, तीस परसेंट, परसेंट नहीं, मैं जानना चाहता हूं मेरे शेयर्स का प्राइस कितना इंक्रीमेंट हुआ पांच सालों में। तो जवाब है सर पांच सालों में शेयर्स की प्राइस तो बीस रुपए ही बढ़े हैं, दस तो डिविडेंड है ना भाई, अब दस डिविडेंड दो हज़ार पंद्रह का है, तो मैंने बोला शेयर्स का प्राइस, तो ये वाला पोर्शन जितना प्राइस बढ़ा है दैट इज कैपिटल गेन कह लो, सिंपल सी बात है, इसको क्या कह लो, कैपिटल गेन। अगर मैं यहां पे आपसे return निकलवाऊं तो return कैसे निकालोगे? सबसे पहले क्या रखोगे, इनकम। इनकम क्या है, डिविडेंड। डिविडेंड कितना है हमारा, दस रुपए, प्लस क्या करोगे, जितना shares P one minus P zero, यानी पी वन कितना था हमारा एक सौ बीस माइनस में सौ, divided by P zero कितने, सौ इंटू में हंड्रेड। तो अगर आप मैं रिटर्न की बात करूं तो बीस यहां कमा लिए, दस यहां, तीस, सौ रुपए पे तीस रुपए कमा बैठे तो क्या हो गया हमारा तीस परसेंट। क्या ये तीस परसेंट हर साल कमा रहे हो? क्या ये तीस परसेंट हर साल कमा रहे हो? तो ये तो पांच साल में कमाया है। तो यही बताना चाहता हूं कि ये जो रिटर्न होता है ये टोटल रिटर्न होता है, पर एनम इसमें कोई नहीं होता है। आपने जितना समय लगाया उसके अंदर, हो सकता है कि आप तीन महीने बाद बेच दो, तो ये इतना रिटर्न है, नॉट जस्टिफाई के एक महीने, दो महीने, तीन महीने, एक साल, दो साल, टोटल है, आप उसको ईयर में डिवाइड करके निकाल सकते हैं। चलिए <clears throat> यहां तक किसी बच्चे को डाउट है तो बताइए, फिर मैं इस फॉर्मूले को और एक स्टेप आगे ले जाऊंगा, फिर क्वेश्चन तो फटाफट देखते जाएंगे और करते जाएंगे, खत्म हो जाएगा। यहां तक किसी स्टूडेंट को डाउट है तो बताइए जल्दी से। और सभी बच्चों को मैं एक बात बोलना चाहूंगा, स्टार्टिंग से ही पढ़ना, बीच में फिर पढ़ोगे तो दिक्कत आ जाती है बहुत ज्यादा। और ये मेरे से अच्छे से आप जानते हो, अभी आपने एग्जाम दिए हैं। किसी स्टूडेंट को रत्ती भर भी डाउट हो तो बताइए। नो, खुशी का जवाब आ गया, सुमित का जवाब आ गया। चलिए सर, यानी किसी भी स्टूडेंट को यहां तक कोई डाउट नहीं, यानी मैं समझ रहा हूं कि बच्चों को न्यू सब्जेक्ट थोड़ा-थोड़ा मैं समझाने में कामयाब हो पा रहा हूं कि उनको दिक्कत नहीं हो रही है। चलिए इस फॉर्मूले को और तोड़ते हैं। यानी रिटर्न देखा जाए तो रिटर्न को इसने कैसे डिफाइन किया, इनकम, मैं ऐसे भी बोल सकता हूं इनकम, इनकम की जगह पे मैं अगर शेयर्स लेके चलूं ज्यादातर, that is dividend, dividend divided by P zero, और इसमें अगर मैं प्लस कर दूं capital gain divided by P zero, इन दोनों को अगर मैं अलग-अलग निकाल लूं जस्टिफाई करके, यानी इन दोनों को मैं चाहता हूं कि मैं अलग-अलग निकाल दूं तो बात तो एक ही होगा, इनटू में हंड्रेड और यहां भी इनटू में हंड्रेड। तो अगर मैं इन दोनों को अलग-अलग निकालूं तो क्या कोई आंसर पे फर्क पड़ेगा बताइए। इतने सारे स्टूडेंट हैं, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट बैठे हुए हैं यहाँ पे, जिन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ाई करी हुई है, तो मुझे बताइए अगर मैं यहाँ पे निकालूं तो कोई फर्क पड़ेगा हमारे आंसर पे? पहले बताइए, यहां तक करें, अगर ऐसे तोड़ करके करूं तो क्या हमारे आंसर पे कोई फर्क पड़ेगा? एक बच्चा पूछना चाह रहा है कि सर हमें ये बताओ, ये बताओ कैपिटल गेन क्या है सर, यहाँ पे कैपिटल गेन क्या है सर, कैपिटल गेन क्या है? तो भाई साहब कैपिटल गेन है हमारा P वन माइनस में पी जीरो, यानी जितने का आपने शेयर्स को बेचा और जितने का खरीदा उसके बीच का अंतर, डिफरेंस पी जीरो आपको पता है। यहां तक क्या इन दोनों में आंसर सेम आएगा या अलग-अलग आएगा?
बच्चे कह रहे हैं नो नो नो। अब नो का मतलब मैं हो गया कंफ्यूज। विपिन ने कहा नो इफेक्ट, यानी बच्चे कहने चाहते हैं सेम आएगा। सर मैंने अभी ज्वाइन किया है, क्या ये रिकॉर्डिंग? बिल्कुल आधे घंटे से एक घंटे के अंदर आप लाइव सेक्शन में जाएंगे, रिकॉर्डिंग मिल जाएगी आपको, आपको कोई इंतजार नहीं करना। नोट्स में थोड़ा सा मान सकता हूं कि एक आध दिन का डिले हो जाए, क्योंकि जो हम नोट बनाते थे उसमें थोड़ा सा मतलब मिल जाएगा नोट्स, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा वीडियो से देख के मैनेज कर लीजिएगा, एक आध दिन की बात है। डिविडेंड एक शेयर पर भी मिलता है, बिल्कुल एक शेयर पे भी डिविडेंड एक शेयर पे ही तो मिलता है, और उसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं जितने नंबर ऑफ शेयर्स होते हैं। मान लो मैंने बोला मेरे को पांच रुपए डिविडेंड मिला, तो पूरे पे नहीं बताया, एक शेयर पे बोला जाता है, और पांच रुपए जितने मेरे पास अगर हजार शेयर है तो मैं पांच से मल्टीप्लाई करके टोटल पांच हजार बोल दूंगा। हाँ बिल्कुल नोट करेंगे, आराम से करेंगे सारी बातों को नोट। अब बच्चे कह रहे हैं सेम है, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, तो चलिए अब इसको क्या बोलेंगे, एक नाम मैं नया इसका सोच के आया हूं, इसको बोलेंगे सर डिविडेंड यील्ड। यानी अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ लेता है कि मुझे डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला, मतलब डिविडेंड यील्ड बताओ, तो मैं झट से क्या करूंगा, इतना ही पोर्शन सॉल्व करके दूंगा। अगर मेरे से पूछ ले कि आप बताओ मुझे कैपिटल गेन, कैपिटल गेन यील्ड, तो मैं झट से कितना सॉल्व करके दूंगा, मैं सिर्फ ये वाला पोर्शन सॉल्व करके दे दूंगा। अगर मेरे से पूछा जाए return ऑन, जिसको इसको हम return ऑन होल्डिंग भी बोलते हैं, return ऑन होल्डिंग भी बोला जाता है, टोटल कितना होल्ड करने पे return कमाया आपने बोला जाता है। तो अगर मैं आपसे टोटल return पूछूं, भैया सिंपल return बताओ, तो दोनों का ही निकालना है। अगर डिविडेंड यील्ड पूछूं तो इसका बता देना है, कैपिटल यील्ड पूछूं तो इसका बता देना है, इस तरीके से अलग-अलग बता देंगे। इसको होल्डिंग पीरियड return भी बोलते हैं। यहां तक क्लियर है क्या? ऐसे कर पाओगे आप? जल्दी से जवाब दीजिए। यस सर, हम ऐसे तो बड़े आसानी से कर सकते हैं। यस यस यस, आपके लिए मैं सवाल देख लूं, कौन सा सवाल करें, चलो छोड़ो, मिल नहीं रहा अभी। इसी को अगर मैं पीछे फॉर्मूला आ जाऊं, इस फॉर्मूले को एक और नाम से जाना जाता है होल्डिंग return, जिसको एच पी आर भी बोल देते हैं, होल्डिंग पीरियड return. मैं एक बार बाकी सिर्फ और सिर्फ ये return ही है, मैं वही चीजें देखना चाह रहा हूं कि आपके डेफिनेशन में क्या बोला हुआ है, मुझे तो दिख ही नहीं रहा। हाँ, होल्डिंग पीरियड return, ठीक है। अब याद रखिए, <clears throat> चलिए पीछे आ जाते हैं। अब हमारे पास, अब मैंने क्या बोला, आप कौन हो? इन्वेस्टर। इन्वेस्टर का मतलब आप किसी कंपनी के शेयर्स खरीदोगे, आप किसी कंपनी के डिबेंचर में पैसे लगाओगे, तो आप अपने हिसाब से सोच के बताना ये आपके लिए एसेट्स है या लाइबिलिटी है। कंपनी, मैं आपके लिए पूछ रहा हूं, कंपनी के लिए नहीं पूछ रहा, मैं आपके लिए पूछ रहा हूं, इसे आप एसेट्स बोलोगे या लाइबिलिटी बोलोगे? जवाब दे दो फटाफट से अगर आपको समझ में आया तो। ये एसेट्स है लाइबिलिटी, क्योंकि पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट हमें एज अ इन्वेस्टर बन के सोचना पड़ेगा। आपके लिए एसेट्स है या एफएम मेड भी है था। सोनल ने जवाब दिया सर एसेट्स है, एसेट्स एसेट्स, सभी बच्चों को यह समझ में आ गया। सर अगर आप इसे एसेट्स बोल रहे हैं तो इसका मतलब इन दोनों एसेट्स को, जो दो एसेट्स हैं, अब इसको बोल सकते हैं हम फाइनेंशियल एसेट्स, क्योंकि थ्योरी के पॉइंट में भी पूछा जाता है, इसलिए मैं थोड़ा सा डिटेल, आप ये ना समझे कि मैं सिर्फ प्रैक्टिकल करा रहा हूं, मैं साथ के साथ थ्योरी भी करा रहा हूं। सर फाइनेंशियल एसेट्स कौन से हैं? अगर जहां इक्विटी शेयर में लगाया, जहां आपने बॉन्ड में लगाया, जहां आपने डिबेंचर में लगाया, जहां आपने एफडी में लगाया, यानी जहां पे आप पैसे लगा के और आप return कमाना चाहते हो, उसको एक फाइनेंशियल एसेट्स के नाम से पुकारा जाएगा, बुलाया जाएगा, कॉल किया जाएगा। समझ में आई बात आपको? <clears throat> यानी सर return निकालने का फॉर्मूला तो बड़ा ही आसान बताया आपने, इनकम और ये कैपिटल गेन, एक तरीके से बोल दो सर इनकम और कैपिटल गेन और पी जीरो कर दो, ये आ जाएगा। और यील्ड में अगर अलग-अलग पूछेगा तो हम अलग-अलग भी जवाब दे सकते हैं। तो इसी बात पे एक क्वेश्चन हो जाए आपके साथ, एक क्वेश्चन आपके सामने ये है।
जिनके पास अभी बुक नहीं है मैं सामने दिखा ही रहा हूं, मैनेजेबल है, ठीक है। एक क्वेश्चन है, मैं क्वेश्चन पढ़ दूंगा और मैं आपसे सॉल्यूशन चाहूंगा, कौन बच्चा करके बताएगा। कहता है mister Mishra purchase a share RTL limited का शेयर खरीदता है और खरीदते टाइम पे उसका प्राइस है सर नौ सौ पचास रुपए का, और he sold the share after receiving dividend income पचास, इसके ऊपर इसे जैसे ही डिविडेंड मिला इसने बेच दिया at the end of the one year, एक साल के बाद, और जो बेचा उसका प्राइस कितना था एक सौ पचहत्तर रुपए। Calculate the total return on the bond. Sir ये बॉन्ड गलती से लिखा गया होगा, ये शेयर्स है, ये शेयर्स है, total return on shares. How much the dividend yield, और डिविडेंड यील्ड भी बताओ, and how much the capital gain yield भी बताओ ऑन दिस शेयर। यानी सर एक तो टोटल भी बताओ और एक डिविडेंड यील्ड भी बताओ और एक कैपिटल यील्ड भी बताओ। तो पहले मुझे आप टोटल बता दीजिए, बाकी तो मैं बता दूंगा। कौन कौन बच्चा टोटल बता सकता है, देखते हैं इतना समझाने के बाद किसको समझ में आया। बिल्कुल ओवरऑल टाइम टोटल रिटर्न कोई बता पाएगा? मैं यहाँ पे सवाल आपके लिए थोड़ा बना भी देता हूं। सर यहाँ पे पी जीरो जो है वो खरीदा कितने का था, नौ सौ पचास का। यहाँ पे सर पी वन जो बेचा था वो कितने का बेचा, एक हजार पिछहत्तर का। और यहाँ पे सर डिविडेंड जो है, डिविडेंड है सर दैट इज पचास रुपए। आप मुझे बताइए होल्डिंग पीरियड रिटर्न यानी H P R, H P R holding period return बताइए कितना होगा। पहले तो मैं होल्डिंग पीरियड रिटर्न का फॉर्मूला लिख दूं, रिटर्न बोल लो इसको, क्या इनकम, मैं इनकम तो है नहीं यहाँ डिविडेंड है तो मैं डिविडेंड लिख दूं। चलो पहले आपसे जानना चाहता हूं, आप बताइए कैलकुलेटर पे कितना कैलकुलेट करते हैं। सब कुछ बता दिया, देख लो आप। शिखम का जवाब आ गया सर थर्टीन पॉइंट फिफ्टीन आएगा आंसर। यस का जवाब आया एटीन पॉइंट फोर टू, एटीन पॉइंट फोर टू। मैंने टोटल रिटर्न पूछा है, जब एचपीआर पूछ रहा हूं तो दोनों पूछ रहा हूं, ये बात ध्यान रखिएगा। एक जब डिविडेंड यील्ड पूछ रहा हूं तो एक हिस्सा पूछ रहा हूं, जब कैपिटल गेन यील्ड पूछ रहा हूं तो दूसरा हिस्सा पूछ रहा हूं। सिक्सटीन, एटीन, आयुष का है सिक्सटीन, यानी एटीन पॉइंट टू के ज्यादा बच्चे हैं। और भी निकालिए निकालिए। एटीन पॉइंट फोर, एटीन पॉइंट फोर टू, थर्टीन पॉइंट वन फाइव। चलिए सर टोटल रिटर्न बस <laughs> चलिए निकालते हैं आंसर। मैंने एचपीआर पूछा और साहब एचपीआर का फॉर्मूला बताया कि डिविडेंड प्लस में आप कैपिटल गेन कह लो या पी वन माइनस में पी जीरो और डिविजुअल बाय डिविजुअल बाय कितना? पी जीरो, ठीक है, और गुणा में यानी इनटू में हंड्रेड। मैं थोड़ा सा हिंदी वर्ड ज़्यादा यूज करता हूँ, रीजन भी हर किसी के बच्चे, हर कोई स्टूडेंट हर रीजन से है, तो ये तो सबको समझ में आता है, ठीक है, इस बात का तो बस ऐसे ही। अब return की बात करते हैं, return डिविडेंड, डिविडेंड कितना है सर? पचास रुपए। पी वन कितना है सर? पी वन एक हजार पचहत्तर, ये ब्रैकेट में माइनस पी जीरो नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय पी जीरो कितना है? नौ सौ पचास इंटू में हंड्रेड। तो सवाल को सॉल्व कर लेते हैं, माइनस नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास और सॉरी एक हज़ार पिछहत्तर माइनस नौ सौ पचास प्लस पचास डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास इंटू में हंड्रेड। तो भाई जिस बच्चे का जवाब था उसके लिए तालियां बजाइए। 18.42 जिस बच्चे ने जवाब दिया था उसका जवाब सही है, बाकी बच्चों का आंसर जो मैंने पूछा था वो गलत हो गया। 18.42 आंसर एकदम करेक्ट है। यहां समझ में आया या नहीं आया? क्योंकि यहां तीन क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बच्चों ने अपना दिमाग लगाया होगा। एक आंसर डिविडेंड यील्ड है, एक आंसर कैपिटल गेन यील्ड है और एक आंसर है टोटल return ऑन इक्विटी। तो एक ये जवाब देना था, दूसरा ये और तीसरा ये। मैंने पहला जवाब दे दिया, पहला पॉइंट कर दिया है। किसी बच्चे को कोई डाउट पहले पॉइंट में? 18.42 किसी बच्चे को पहले पॉइंट में डाउट बताइए, है किसी स्टूडेंट को डाउट पहले पॉइंट में? नहीं सर, नहीं डाउट। चलिए दूसरा पॉइंट निकालते हैं, यहां पे हम इस साइड कर देते हैं, है ना, दूसरा पॉइंट कर लेते हैं डिविडेंड यील्ड। तो क्या होगा सर, डिविडेंड रखोगे सिर्फ, डिविडेंड 50 डिवाइडेड बाय जितने का आपका पी जीरो था 950 इंटू में 100। फॉर्मूला आप पीछे देख लेंगे, स्पेस नहीं है, मैंने सीधा कर दिया। तो हाँ बहुत कम आया भाई साहब, ये आ गया हमारा 5.26%, कम लग रहा है मुझे, 5.26%, ठीक है। इसके बाद कैपिटल गेन यील्ड कैसे निकालोगे सर? कैपिटल गेन कितने का हुआ, दैट इज एक हजार पिछहत्तर माइनस कर दो आप 950 और डिवाइडेड बाय 950 इंटू हंड्रेड। होपफुली आपको दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा तो मैं साइड कर देता हूँ। एक हजार पचहत्तर माइनस नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास इंटू हंड्रेड। सर ये आ गया हाँ हंड्रेड, थर्टीन पॉइंट वन फाइव।
अब, अब इन दोनों को अगर जोड़ेंगे तो वही आएगा 18.42, आप जोड़ के देख सकते हैं। अगर टोटल निकालना है तो इसको जोड़ लीजिए और इसको जोड़ लीजिए, 18 5 23 और 26 और पंद्रह पंद्रह वही बयालीस तैंतालीस बनेगा। <clears throat> बिल्कुल सौरभ ने पूरा का पूरा जवाब दे दिया। क्या ये एग्जाम्पल समझ में आया? ऐसे ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में भी कई बार आए हैं, छोटे छोटे से क्वेश्चंस। हम आगे बढ़ते जाएंगे। किसी को डाउट है क्या इसमें? ये समझ में आ गया तो अगले सवाल पे पढ़ें। बिल्कुल कैपिटल गेन यील्ड या कैपिटल यील्ड कह लो, वैसे कैपिटल गेन लगाना आप, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चले। बिल्कुल सभी बच्चे कह रहे हैं ये वाला समझ में आ गया। एक और सवाल सर, मिस्टर मिश्रा परचेज, इसने परचेज किया हजार रुपए का एक बॉन्ड किया है, दैट इज आपका पी जीरो, पी जीरो हमारा है एक हजार का, एंड उसके ऊपर दस परसेंट रिटर्न होगा। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट हमेशा याद रखिएगा फेस वैल्यू पे निकाला जाएगा, यानी जो आपका इंटरेस्ट है दैट इज आपका होगा एक हजार इंटू में टेन परसेंट है, टेन बटे में हंड्रेड यानी सौ रुपए, ये इनकम हो गया आपका। After five year the price आपका नौ सौ पचास और जो P one after five year कितना हो गया नौ सौ पचास, ठीक है ना। He sold the after receiving interest at the end of the year नौ सौ पचहत्तर। क्या कहता है? Bond maturing after five year, पांच साल के बाद, ये प्राइस नहीं है, पांच साल के बाद आपको मैच्योरिंग पीरियड यानी आपको कंपनी जो है नौ सौ पचास में दे देता, लेकिन आपने इंटरेस्ट तो रिसीव कर लिया, इंटरेस्ट रिसीव करने के at the end of the year price नौ सौ पचहत्तर और जो हमारा प्राइस आ गया पी वन आ गया वो कितना आ गया नौ सौ पिछहत्तर। यहां पे शब्द कह रहा है कि मैच्योरिंग आफ्टर, मतलब ये हो जाएगा और उस साल नौ सौ पचास का प्राइस है, लेकिन he sold the bond after receiving interest at the end of the year price नौ सौ पचहत्तर। उसने तो बेचा कितने का है साहब, नौ सौ पचहत्तर का बेचा है, पी वन नौ सौ पचहत्तर है। Calculate his total return on bond, total return पूछा है, तो टोटल रिटर्न मैं सिंपल रिटर्न लिख देता हूं। रिटर्न क्या होगा सर आपका, interest plus P one minus में P zero divided by P zero into में हंड्रेड। सर इंटरेस्ट कितना है, सौ रुपए, सौ रुपए था। पी वन कितना है सर, पी वन है हमारा नौ सौ पचहत्तर, यहां तो नुकसान हो गया। और पी जीरो क्या है सर, एक हजार, पी जीरो कितना है, एक हजार।
divided by P zero नौ सौ पचहत्तर इंटू हंड्रेड। तो यहाँ हमें बॉन्ड में नुकसान हुआ, लेकिन इंटरेस्ट ने शायद हमें बचा लिया या नहीं बचाया, देखते हैं। तो नौ सौ पचहत्तर पच्चीस, तो सौ माइनस में पच्चीस, पिछहत्तर, पिछहत्तर डिवाइडेड बाय नौ सौ पचहत्तर इंटू में हंड्रेड, सेवन पॉइंट परसेंट का यहाँ इनकम हुआ। सेकंड क्वेश्चन देखिए, बच्चों ने फाइव दिया है मुझे जवाब, सिक्स नाइन आया मेरा, देखो एक बार। अच्छा अपॉन में पी जीरो, मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया। कहता है मिश्रा परचेज आर रुपीज एक हजार, ten percent bond maturing after five year price नौ सौ पचास। एक थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई, गड़बड़ी हो गई, मैं दोबारा कर देता हूँ इसको कैलकुलेशन, फॉर्मूले में कोई दिक्कत नहीं है। एक मिनट रुकिएगा, मैं दोबारा ही लिख देता हूँ। फेस वैल्यू दे रखा था, वो परचेजिंग प्राइस जो है ना फेस वैल्यू था, वो थोड़ा मिस्टेक, चलिए कर देते हैं इसको। कहता है कि परचेज जो करेगा ना वो हजार वाला करेगा जो टेन परसेंट बॉन्ड है, मैच्योर होगा after five year and at the price कितने में परचेज करेगा उसे नौ सौ पचास में। कहने का मतलब ये है कि वो हजार रुपए वाले बॉन्ड को नौ सौ पचास में खरीद लेगा जो कि पांच साल के बाद मैच्योर हो जाएगा। तो यहाँ पे ना थोड़ी गलती हो गई, पी जीरो जो होगा वो नौ सौ पचास मानिएगा और पी वन जो हो जाएगा वो हो जाएगा दैट इज नाइन सेवेंटी फाइव। और यहाँ पे इंटरेस्ट जो निकल के आएगा वो हमेशा फेस वैल्यू पे निकालेंगे, दैट इज हजार इंटू में दस बटे में सौ, यानी आपका सौ रुपये। ठीक है, अब यहाँ फॉर्मूला लगा देते हैं, दैट इज आपका सौ प्लस नौ सौ पचास, नौ सौ पिछहत्तर माइनस में नौ सौ पचास और डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास का खरीदा है इंटू हंड्रेड। ये करिएगा, थोड़ा मिस्टेक हो गया, दोबारा पढ़ देता हूँ। परचेज हजार रुपए, हजार रुपए का नहीं खरीदा, हजार वाला टेन परसेंट बॉन्ड है जो कि आफ्टर फाइव ईयर बाद होगा, जिसको खरीदा नौ सौ पचास में। थोड़ा सा सेंस यहाँ पे ये निकल रहा है, मैं मानूँगा उल्टा पुल्टा थोड़ा सा सेंस निकाल दिया यहाँ पे। प्लस सौ डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास, thirteen point one five, thirteen point one five, थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा प्लीज इसको, ये आंसर है थर्टीन पॉइंट वन फाइव, बच्चों ने करेक्ट भी कर लिया।
थर्टीन पॉइंट वन फाइव। यानी सर return निकालने के लिए आपको दो प्राइस होना जरूरी है, अगर ये दो प्राइस नहीं तो return नहीं निकाल सकते, ठीक है ना। क्या अगर मैं इंटरेस्ट नहीं देता तब return निकाल लेते हैं? निकाल लेते, पच्चीस रुपए डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास, यानी दो प्राइस होना चाहिए, एक ना एक चीज तो होना ही चाहिए आपके पास। अगले सवाल पे चलते हैं। देखिए एक ये सवाल है आपके सामने, ये सवाल मैं एक मैं कराऊंगा, बाकी होमवर्क में दूंगा आपको। कहता है you are provided following information about the year and value of shares divided the nine year. नौ साल का डेटा है, पहले तो हमें एक साल का देते थे, अब नौ साल का डेटा दे दिया। Calculate total return on each of starting दो हज़ार आठ। कहता है भैया आप दो हज़ार आठ से स्टार्ट करके return बताइए, ऐसा क्यों कहा? क्योंकि सात की return मैं नहीं निकाल सकता। सात की return के लिए पहले मुझे पता होना चाहिए, सात में अगर मैं return निकालूंगा तो सात में मैं क्या करूंगा, सोल्ड करूंगा, और सात में अगर मैं सोल्ड करूंगा तो परचेज छह का पता होना चाहिए। इसलिए इसने क्या कहा कि दो हज़ार आठ से निकालिए। In respect share assuming that year end price share become the beginning आपका bringing the price of next year. ठीक है सर, दो हज़ार सात का बेस मानना है तो मैं दो हज़ार आठ का return निकाल के दिखाता हूं। दो हज़ार आठ का return, तो दो हज़ार आठ, तो दो हज़ार आठ में हम सोल्ड कर रहे हैं मान लो, तो परचेज यहां किया होगा, ये मानना है आपको। तो यहां पे जो है पी जीरो जो आपको मानना है एक सौ पचास और जो पी वन मानना है आपको दैट इज एक सौ साठ, और इसके ऊपर जो डिविडेंड मिला है आपको कितना, एक रुपया डिविडेंड मिला है। कितना डिविडेंड मिल गया आपको सर, एक रुपया। तो अगर मैं return निकालू, return holding period return, holding period return, तो सर डिविडेंड एक रुपये plus P zero P one एक सौ साठ माइनस में एक सौ पचास और डिवाइड कर दो इसको पी जीरो से, दैट इज एक सौ पचास। तो आप बताइए क्या आया उत्तर, ग्यारह डिवाइडेड बाई एक सौ पचास इंटू में सौ, seven point three three percent, seven point three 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 percent. समझिए बात को, ठीक है ना। ये मैंने इस साल का निकाल के दिखाया। अब आप जब दो हज़ार नौ का निकालेंगे, दो हज़ार जब नौ में पहुंचेंगे तो आप मान लीजिएगा पी जीरो ये हो गया और पी वन ये हो गया। अब नौ का निकालेंगे और डिविडेंड क्या लेंगे, दो रुपए। तो मैं दो हज़ार नौ का भी निकाल के दिखाई दूं आपको, तो डिविडेंड कितना है, दो रुपए, और पी जीरो क्या माना जाएगा, पी वन एक सौ सत्तर और माइनस में एक सौ साठ, इसको ब्रैकेट में रखेंगे, डिवाइडेड बाय पी जीरो क्या होगा, एक सौ साठ हो जाएगा। तो अगर मैं इसको सॉल्व करूं, इससे तसल्ली से कर लीजिएगा क्योंकि मैं ज़्यादा और ज़्यादा बर्डन नहीं डालना चाहता आपके ऊपर। वन सिक्सटी मैं एक दो करके दिखा रहा हूँ, सेवन पॉइंट फाइव, Seven point five percent H P R. ऐसे ही अगर मैं पूछूं 2010 का बताइए तो ये हो जाएगा P1 और ये हो जाएगा P0 10 के लिए। तो इसके बीच का डिफरेंस और यहाँ का डिविडेंड जो 2010 का है अगेन दो रुपए लेंगे। क्या आप 2015 तक ये सारी के सारे रिटर्न खुद निकाल पाएंगे? मुझे हाँ या ना में जवाब दीजिए। क्या 2015 तक सारे रिटर्न निकाल पाएंगे आप? जब एक से ज्यादा सालों का रिटर्न होता है, हम इसका बाद मीन भी सीखेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा जो होता है हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह बहुत सारी चीजें आएंगी, मतलब एक एक्चुअल रिटर्न निकालना एवरेज बेसिस पे। अब यहाँ पे हम एवरेज बेसिस पे भी रिटर्न निकालना सीखेंगे, क्या निकाल लेंगे? तो आज की class के बाद अगर देखा जाए यहाँ पे तो मीन से स्टार्ट हो जाएगा, तो मीन और आपका आ, मीन के बाद अगर डेविएशन की बात करें तो वो तो हम अगली class में देखेंगे। यहां तक बेसिक बेसिक आप ये आपका रहेगा होमवर्क। सभी का आंसर दे दूं तो आप बोलेंगे सर मजा आ जाए, तो आंसर मैं दे देता हूं 2015, इसका है माइनस, लिख देता हूं मैं 6.43% माइनस, आंसर दे दिया मैंने ये आपको। 2014 41.5, ओ माय गॉड 41.5%। इसके बाद 13.88, इसका 13.88% आंसर देता जा रहा हूं मैं। इसके बाद minus three point, minus three point one six, इसके बाद सेवन पॉइंट टू टू, इसके बाद सेवन पॉइंट टू टू परसेंट। देखो मैंने ये आंसर लिख दिया है आपके लिए, आपको सॉल्व करके ये कैलकुलेट करना है। आज की class को अगर हम एक बार सम करें टोटल, तो हमने क्या-क्या पढ़ा सर? चलिए आ जाइए। अगर आज की class को सम किया जाए तो सबसे पहले देखा जाए चैप्टर था हमारा return and risk. आज हम return की बात कर रहे थे। return के अंदर हमने सबसे पहले देखा कि return का मतलब क्या होता है, कि शेयर्स पे कैसे निकाला जाता है, डिबेंचर पे कैसे निकाला जाता है, बॉन्ड पे कैसे निकाला जाता है। return दो चीजों पे निकाला जा सकता है, या तो इक्विटी पे निकाला जा सकता है या फिर बॉन्ड पे निकाला जा सकता है। इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो क्या बोला जाता है सर, इनको क्या बोला जाता है, हमारा फाइनेंशियल एसेट्स बोला जाता है। इसके बाद हमने कुछ एक क्वेश्चंस देखा, करने की कोशिश करी। इसके बाद return का फॉर्मूला क्या है, इसको होल्डिंग पीरियड return भी बोलते हैं कि इनकम प्लस में पी वन माइनस में P zero divided by P zero into में हंड्रेड। सर पी वन क्या है, जितने का हमने बेचा है शेयर पी वन, जितने का खरीदा है पी जीरो, और इनकम डिविडेंड भी हो सकता है और इंटरेस्ट भी हो सकता है। ये टाइम फ्रेम कभी बाउंड नहीं करता है, जितने टाइम होल्ड किया है उसका होता है। अगर हम इन दोनों को सेपरेट कर दें, डिविडेंड का अलग निकाल दें, इसका अलग निकाल दें, तो उसको डिविडेंड यील्ड बोलेंगे। यील्ड का मतलब मार्केट प्राइस पे निकाला जाता है, और दूसरे को बोलेंगे हम क्या, कैपिटल गेन यील्ड। इसके बाद हमने कुछ एक क्वेश्चंस किया आपका 3.1 और फिर 3.2, और ये मिल गया आपको होमवर्क। तो बड़ी छोटी सी class रही, लेकिन पहली class में मुझे बेस बनाना था, तो धीरे-धीरे मैं बेस बनाता जा रहा हूं। होपफुली आपको आज की class जो है अच्छे से समझ में आई होगी। तो मैं अगली class भी आगे कंटिन्यू, मतलब यहीं से स्टार्ट करेंगे हम।
तो जिस बच्चे को कोई डाउट है आज वाली class में, जो बच्चे लेट ज्वाइन हो पाए हैं उनको तो देखो डेफिनेटली डाउट होगा, लेकिन जो बच्चे स्टार्टिंग से अगर आज वाली class में डाउट है, क्योंकि आज हमने एक चैप्टर स्टार्ट कर दिया है, तो आप मुझसे डाउट पूछ सकते हैं, मैं अभी अवेलेबल हूं आपके लिए। मैं देखो मैं आप बच्चे कह रहे हैं सर स्टैंडर्ड डेविएशन या जो भी, देखो मैं जो भी कराऊंगा, ये return भी वैसे आपने बारहवीं class में पढ़ा था, return ऑन investment, मैंने एफएम में भी पढ़ा है आरओआई, मैंने आपको कॉर्पोरेट में भी पढ़ा है, लेकिन आ, मेरा पर्पस एक ही होता है, बड़ा सिंपल सा फंडा कि मैं मान के चलता हूं कि बच्चा एकदम नालायक सामने बैठा हुआ है, उसके हिसाब से थोड़ी सी मेरी class इसलिए लंबी हो जाती है। मैं मानता हूं बच्चे को कुछ नहीं आता और जितना मेरे को आता है आज मैं सब बता के ही भेजूंगा बच्चे को, मेरा सिंपल सा फंडा रहता है, इसीलिए थोड़ी सी class मेरी लंबी भी हो जाते हैं। बहुत बच्चे कई बार यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं तो सर आप इतनी सी बात को इतने लंबे से खींच देते हो, तो बस मैं अपनी तसल्ली के लिए करता हूँ ये काम। यस बिल्कुल।